ॐ नमः शिवाय। साथियों, आज दर्शन करते हैं भगवान शिव के मंदिर के, कपालीश्वर महादेव मंदिर के। यह मंदिर Mylapore Chennai में है। तमिल भाषा में मोर को माइल कहते हैं और यहाँ माँ पार्वती ने मोरनी के रूप में तपस्या की, जिससे इस स्थान का नाम Mylapore पड़ा। मंदिर अति प्राचीन है, किंतु इसे पल्लव काल में इसकी संरचनाएं कुछ बताई जाती हैं। फिर Vijayanagar काल में इसे बढ़ाया गया। पुर्तगालियों ने कहा जाता है कि इस मंदिर को नुकसान पहुंचाया था। Vijayanagar शासकों ने इसका पुनर्निर्माण कराया। मंदिर द्रविड़ शैली में बना है और जो आज मंदिर दिखता है, कहा जाता है वह 1906 में बनाया गया। कपालीश्वर मंदिर का गोपुरम भव्य है, 120 फीट ऊंचा है, ऊपर कलश स्थापित हैं। दूसरे गोपुरम के सामने जो छोटा है, पवित्र जलकुंड है, जिसे कपाली तीर्थ कहते हैं। मंदिर का पवित्र कुंड 190 मीटर लंबा, 143 मीटर चौड़ा और इसके मध्य में 16 स्तंभों वाला मंडप है। इस पवित्र कुंड में 3 दिन वार्षिक भगवान का नौका विहार उत्सव मंत्रोच्चारण के साथ मनाया जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार माँ पार्वती जी ने यहाँ शिव जी की आराधना मोरनी के रूप में की। माँ पार्वती के मोरनी बनने की भी एक कथा है। माँ पार्वती ने शिव जी से नमः शिवाय और भस्म का महत्व जानना चाहा। भगवान जब माँ को उनके प्रश्न का उत्तर दे रहे थे, माँ का ध्यान एक सुंदर मोरनी पर गया और उनका ध्यान भंग हो गया। भगवान शिव ने उन्हें मोरनी बनने का शाप दिया और शाप से मुक्ति के लिए धरती पर तपस्या करने को कहा।
इस मंदिर में भगवान कपालीश्वर और माँ पार्वती इच्छा पूर्ति करने वाली करपागंबल कहलाती हैं, कल्प वृक्ष की देवी कहलाती हैं। मंदिर में शिवजी और माँ पार्वती के अलावा अन्य मंदिर हैं Ganesh ji का, Kartikeya ji का, माँ दुर्गा का और Nayanar संतों की मूर्तियाँ हैं। कपालीश्वर मंदिर में माँ ने मोरनी के रूप में तपस्या की। यहाँ मुरुगन अर्थात भगवान कार्तिकेय ने अपने माता पिता की आराधना की और फिर राक्षस सुरापद्मन को मारने के लिए युद्ध करने गए। यहाँ Brahma ji ने चारों वेदों ने तपस्या की। Shukracharya ने यहाँ भगवान शिव की आराधना की और उनकी खोई हुई आँख ठीक हुई। Shri Ram ने भगवान शिव की आराधना से रावण पर विजय पाई। यह स्थान Mylapore दक्षिण के प्रसिद्ध कवि Thiruvalluvar का जन्म स्थान भी है। मंदिर में वैदिक रीति से पूजा होती है। गर्भगृह में Swayambhu lingam है। मंदिर में विशाल हॉल हैं जिनमें Nayanar संतों की मूर्तियाँ लगी हैं। मंदिर में एक गौशाला भी है। एक छोटा मंदिर पुनाई वृक्ष के नीचे है जहाँ माँ पार्वती मोरनी के रूप में शिव आराधना कर रही हैं। मंदिर में शिव पार्वती जी की उत्सव मूर्तियों को और अन्य देवताओं की उत्सव मूर्तियों को अलग-अलग वाहनों पर, जैसे बैल, हाथी, मोर, तोता, सुनहरे रथ पर संगीत के साथ शोभा यात्रा निकाली जाती है। लोगों को भगवान के वाहन उठाने का और रस्सी खींचने का मौका मिलता है तो वह अपने को सौभाग्यशाली समझते हैं। कपालीश्वर मंदिर में ब्रह्मोत्सव मेला, शिवरात्रि, पूर्णिमा, अमावस्या धूमधाम से मनाए जाते हैं। अरूप थिमुवर त्योहार में भगवान शिव और माँ पार्वती की शोभा यात्रा में तिरसठ Nayanar संतों की मूर्तियाँ भी शामिल की जाती हैं।
सोमवार प्रदोष के दिन और शुक्रवार को मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ रहती है। शुक्रवार के दिन माँ पार्वती का श्रृंगार Kasumala से किया जाता है, अर्थात सोने के सिक्कों की माला। मंदिर में श्रद्धालुओं को विश्वविख्यात कलाकारों द्वारा ट्रेडिशनल कर्नाटक music concerts भी सुनने को मिलते हैं, जिससे आत्मा को प्रभु की निकटता का आभास होता है। स्थानीय लोगों को मंदिर में बहुत विश्वास है कि यहाँ रोग दोष मुक्त हो जाते हैं। मंदिर की अद्भुत वास्तुकला, गोपुरम पर उकेरी गई कथाएं, मंदिर के त्योहार और पुन्नई वृक्ष जो यहाँ कल्प वृक्ष माना जाता है, ये सब इस मंदिर को अद्भुत बनाते हैं। साथियों, हमारे भारत की सभ्यता, संस्कृति और मंदिरों की दिव्य जानकारी के लिए और दिव्य दर्शनों के लिए please like, share and subscribe this channel. ॐ नमः शिवाय।